Good morning students. Today we are going to study remaining questions of chapter number 11 Area and its Boundary. इस Chapter में पेज नंबर 149 में एक टेबल दिया हुआ है जिसके ऊपर लिखा है Sania, Arushi, Manav and Kabir made greeting cards. Complete the table for their cards. Sania, Arushi, Manav और कबीर ने क्या बनाए? ग्रीटिंग कार्ड्स बनाए हैं और उसमें उनके द्वारा बनाए गए कार्ड्स के लेंथ, विड्थ, पेरीमीटर और Area दिया हुआ है और कुछ स्पेसेस क्या है, ब्लैंक है। तो जहाँ जो चीज नहीं है हमें वो चीज निकालना है और सॉल्व करके यहाँ फिल करना है। तो सबसे पहले हम किसके कार्ड का निकालेंगे? सानिया के। सानिया के कार्ड, सानिया ने जो कार्ड बनाया है उसका लेंथ है 10 सेंटीमीटर और विड्थ है 8 सेंटीमीटर। हमें उसका पेरीमीटर और Area निकालना है। सबसे पहले हम लिखेंगे Sania's card given length is equal to, length कितना दिया हुआ है 10 सेंटीमीटर एंड विड्थ कितना दिया हुआ है 8 सेंटीमीटर। और हमें फाइंड क्या करना है? पेरीमीटर एंड Area. सो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे? पेरीमीटर निकालेंगे। यहाँ लेंथ और विड्थ दिया हुआ है, सो क्या फॉर्मूला लेंगे हम? Perimeter of rectangle. So perimeter of rectangle is equal to 2 in bracket length plus breadth. Perimeter निकालना है तो इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हम लेंथ और ब्रेड्थ को सेट करेंगे। सो 2 मल्टीप्लाई लेंथ कितना है 10 प्लस ब्रेड्थ कितना है 8, ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे। Then 2 multiply 8 plus 10 कितना होता है 18। अब हम 18 और 2 को मल्टीप्लाई करेंगे तो 18 2 से कितना होगा 36। तो पेरीमीटर कितना है 36 सेंटीमीटर। अब हम क्या निकालेंगे? Area. Area is equal to length multiply breadth. तो लेंथ कितना है 10 एंड ब्रेड्थ कितना है 8। सो 10 8 से क्या हो जाएगा 80 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब हम निकालेंगे मानव के कार्ड का। तो मानव के कार्ड में क्या क्या दिया हुआ है? लेंथ दिया हुआ है 11 सेंटीमीटर, विड्थ हमें निकालना है, पेरीमीटर दिया हुआ है 44 सेंटीमीटर और हमें Area भी निकालना है। सो हम क्या लिखेंगे? Manav card given length is equal to 11 centimetre, width is equal to question mark, that means हमें निकालना है, perimeter is equal to 44 centimetre और Area भी हमें निकालना है। यहाँ पेरीमीटर दिया हुआ है इसीलिए सबसे पहले हम पेरीमीटर का फॉर्मूला लिखेंगे।
तो हम क्या लिखेंगे? Perimeter is equal to two multiply length plus breadth. तो मानव के कार्ड का पेरीमीटर दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है? 44। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? 44, देन फॉर्मूले का 2, देन मल्टीप्लाई। और क्या दिया हुआ है? लेंथ दिया हुआ है। लेंथ कितना है? 11 सेंटीमीटर, प्लस ब्रेड्थ नहीं दिया हुआ है, सो उसके जगह बी लिखेंगे सिर्फ। देन यहाँ पे मल्टीप्लाई पोजीशन में है तो ये 2 इसके नीचे आके डिवाइड हो जाएगा। दैट मीन्स हम उसको 44 बाय 2 लिखेंगे। सो इस तरफ क्या रह जाएगा? 11 प्लस ब्रेड्थ। अब हम इसको डिवाइड करेंगे तो डिवाइड करने से कितना आंसर आएगा? 44 को जब हम 2 से डिवाइड करेंगे तो क्या आंसर आएगा? 22 is equal to 11 plus breadth. अब यहाँ प्लस है तो यहाँ के माइनस हो जाएगा। सो हम क्या लिखेंगे? Breadth is equal to 22 minus 11। So जब 22 से 11 को माइनस करेंगे तो आंसर क्या आएगा? 11 सेंटीमीटर। तो ब्रेड्थ कितना है? 11 सेंटीमीटर। मानव के द्वारा बनाए गए कार्ड में हमें और क्या निकालना है? एरिया निकालना है। तो अब हम एरिया का फॉर्मूला लिखेंगे। So area is equal to length multiply breadth. तो लेंथ कितना दिया हुआ था? 11 और ब्रेड्थ कितना निकला? 11। सो हम क्या लिखेंगे यहाँ? 11 मल्टीप्लाई 11। जब 11 से 11 को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा? 121 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब आरुषि के कार्ड में क्या दिया हुआ है? लेंथ नहीं दिया हुआ है, विड्थ 8 सेंटीमीटर दिया हुआ है, पेरीमीटर हमें निकालना है और एरिया 80 स्क्वायर सेंटीमीटर दिया हुआ है। सो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे? इसका लेंथ निकालेंगे। तो लेंथ निकालने के लिए सबसे पहले हम लिखेंगे आरुषि कार्ड गिवन, लेंथ निकालना है, विड्थ 8 सेंटीमीटर, पेरीमीटर भी निकालना है और एरिया 80 सेंटीमीटर। तो सबसे पहले लेंथ निकालते हैं। So length is equal to, उसका फॉर्मूला होता है एरिया बाय विड्थ। कभी भी आपके पास एरिया दिया हुआ है और लेंथ या ब्रेड्थ में से कुछ भी दिया हुआ है तो दूसरा अपने आप निकल जाता है। दैट मीन्स हमें डिवाइड करके निकालना होता है। तो एरिया क्या है? 80 एंड विड्थ क्या है? 8। सो जब 80 को 8 से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा? 10। तो लेंथ कितना आया? 10 सेंटीमीटर। अब हमें क्या निकालना है? पेरीमीटर। तो हम सबसे पहले पेरीमीटर का फॉर्मूला लिखेंगे। Perimeter is equal to 2 multiply length plus breadth. So फॉर्मूले का 2 मल्टीप्लाई लेंथ कितना आया हमारे पास? 10 सेंटीमीटर। सो हम क्या लिखेंगे यहाँ? 10। एंड ब्रेड्थ कितना दिया हुआ है? 8 सेंटीमीटर। सो यहाँ क्या लिखेंगे? 8 in bracket is equal to 2 multiply 10 plus 8 18।
एटीन मल्टीप्लाई टू कितना होता है? एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स सेंटीमीटर। तो पेरीमीटर कितना है? थर्टी सिक्स सेंटीमीटर। इसी तरीके से आपको कबीर के द्वारा बनाए गए कार्ड के जो मेजरमेंट यहाँ नहीं दिए हुए हैं वो निकालना है। लाइक आपको लेंथ निकालना है, विड्थ निकालना है, यहाँ पेरीमीटर दिया हुआ है और Area दिया हुआ है, और इनको सॉल्व करने के बाद इसका पिक खींच के ग्रुप में सेंड करना है।